पॉलुस के विश्वास का ताथ परियर पाप के लिए मरने के बाद मसी के साथ जुड़ जाए रोमियो अध्याई साथ वचन एक से चार हे भाईयो क्या तुम नहीं जानते मैं व्यवस्था के जानने वालों से कहता हूं कि जब तक मनुश्य जीवित रहता है तब तक उस पर व्यवस्था की प्रभूता रहती है क्योंकि विवाईतास्त्री व्यवस्था के अनुसार अपने पती के जीतेजी उससे बंदी है परन्तो यदि पती मर जाए तो वहां पती की व्यवस्था से चुड़ गई इसके यदि पती के जीतेजी वहां किसी दूसरे पूरुसकी हो जाए तो व्यविविचारेनी कहलाएगी परन्तो यदि पती मर जाए तो वहां उस व्यवस्था से चुड़ जाएगी यहां तक कि यदि किसी दूसरे पूरुसकी हो जाए तो भी व्याविचारेनी न ठहरेगी वैसे ही हे मेरे भाईयो तुम भी मसी की देख के द्वारा व्यवस्था के लिए मरे हुए बन गए कि उस दूसरे के हो जाओ जो मरे हुऊ में से जी उठा ताकि हम परमेश्वर के लिए फल लाएं क्या आपने कभी सूत का उल्जा हुआ बंडल देखा है यदि आप येश्व के वक्तिस्मा की सच्चाई को जाने बिना उस अध्याई को समझने का प्रयास करते हैं जिसमें प्रेवित पॉलूस ने विश्वास किया था तो आपका विश्वास के वल पहले की तुलना में अधिक ब्रण की स्थिती में होगा पॉलूस इस अध्याई में कहता है कि क्योंकि हर कोई परमेश्वर की विवस्था के सामने पूरी तरह से पापी है इसलिए कोई व्यक्ति येश्यो मसी के पास तभी जा सकता है और नया जन्म पास सकता है जब उसकी आत्मिक भूत्ति हो जाए वह सत्य जिसे पालुस ने समझा रोमियो अधियाई साथ और वचन साथ कहता है तो हम क्या कहें क्या व्यवस्ता पाप है कदापी नहीं वरन बिना व्यवस्ता के मैं पाप को नहीं पहचानता व्यवस्ता यदि न कहती कि लालच मत करो तो मैं लालच को न जानता पालुस आग किया पौल उसने मौईसूस किया कि वह परमेश्वर की सभी 613 आग्याओं का उलंदन कर रहा था दूसरे सब्दों में वह पाप के एक धेर के अधीक कुछ नहीं था जो पाप करने के अलावा कुछ नहीं कर सकता था क्योंकि वह पहले मनुष्य आदम का वंसच था जिसने धर धर्म किया था और उसकी माक के द्वारा पाप में उसका गर्ब धारन किया था यदि कोई व्यक्ति जो इस दुनिया में पैदा हुआ है उसके जन्म से लेकर उसकी मृत्यू तक पाप करता है इस प्रकार में परमेश्वर के आग्याओं का पालन करने में समर्थ है पाप के धेर कैसे सभी 613 आग्याव और परमेश्वर की व्यवस्ता का पालंग कर सकते हैं कि वल जब हम पहचानते हैं कि हम परमेश्वर की व्यवस्ता से पहले पापी है तो हम येश्यु मसी यानि की परमेश्वर की धार्मिक्ता के पास चाह सकते हैं और यह समझ सकते हैं कि हम अद् पर्मेश्वर की धार्मिक्ता को जानना और उसमें विश्वास करना चाहिए. हमें येश्वर पर विश्वास क्यों करना चाहिए? इसका कारणिया है कि पर्मेश्वर की यह धार्मिक्ता उसमें पाई जाती है. क्या आप पर्मेश्वर की धार्मिक्ता को जानते हैं और उसमे चार में शिपा है। पापी थे और हम अपने द्वारा प्रकट किये गए पापों के कारण आत्मिक मृत्ति तक पहुचे। इस पुस्तक में किया चिपा है। यह जानने के लिए कभी भी अंदर देखने की कोशिश मत करो। और फिर इसे यहां कुछ समय के लिए आपके साथ टेबल पर छोड़ दू तो आप क्या प्रतिक्रिया देंगे। जिक्षन आप मेरे सब्दों को सुनेंगे। आपको यह जानने की इच्छा होगे कि इस बाइबल में क्या चिपा है। और इस जिग्यासा के परिनाम स्वरूप आप मेरे निर्देश का उलनंगन करेंगे। जिस पल आप स्वयम के बारे में सोचेंगे कि उस बाइबल में क्या प्षिपा है। आपके पास पता लगाने के अलावा और कोई विकल्प नहीं होगा। लेकिन अगर मैंने आपको कभी भी बाइबल में देखने का आदेश नहीं दिया होता तो आपको कभी भी प्रलोभन का अनुभव नहीं होता। इसी तरह जब परमेश्वर हमें आग्या देता है तो जो पाप हमें गुप्त थे वे परिस्थित्यों के अनुसार स्वयम प्रगट होंगे। परमेश्वन ने मनुश्य जाती को जो व्यवस्था दी है उसमें लोगों के रिदयों में पाप को प्रगट करने की भूमिका है उसने हमें यहां इसलिए नहीं किया कि हम उसका पालन करे और अनुसरन करे बिलकि व्यवस्था हमें हमारे पापोء को प्रगट करने और इस प्रकार हमें पापी बनाने के लिए दी गई थी यदि हम येश्व मसी के पास नहीं जाते हैं और परमेश्वर की धारमिक्ता में विश्वास नहीं करते हैं जो येश्व द्वारा यहन्ना से प्राप्त बक्तिस्मा और उसके द्वारा कुरूस पर बहाए गए लहू में पाई जाती है, तो हम सभी नस्ट हो जाएंगे. हमें यह अध्यान में रखना है कि व्यवस्ता की भूमी का हमें मसी के पास लाना और उसके द्वारा परमेश्वर की धार्मिक्ता में विश्वास करने में हमारी सहाइता करना है. यही कारण है कि प्रेरित पॉलूस ने गवाही दी, परन्तु पाप ने अउस्सर पाकर आगया के द्वारा मुझ में सब प्रकार के लालश को उत्पन किया, रोमियो अध्याई साथ वचनाथ. परमेश्वर की व्यवस्था के माध्यम से प्रेरित पॉलूस ने हमें दिखाया कि पाप के मुल आधार किया है, उसने स्विकार किया कि उसके मुल सिध्धानतों में वहा एक पापी था, लेकिन येश्वर मसी द्वारा दी गई परमेश्वर की धार्मिक्ता में विश्वा करने के द्वारा उसे अरंत जीवन प्राप्त हुआ। पॉलुस का विलाप और विश्वास। इसलिए पॉलुस कहता है कि मैं कैसा अभागा मनुश्य हूं। मुझे इस बृत्यू की देह से कौन चुड़ाएगा। हमारे प्रभु येश्व मसी के द्वारा परमेश्वर का धन्यवाद हो। रोमियों अध्याय साथ वचन 24 और 25। पॉलुस ने इस तथ्यो को स्विकार किया कि उसने भी जिसके पास परमेश्वर की धार्मिक्ता थी अब भी पाप किया। और इस तरह परमेश्वर की धार्मिक्ता की ना किवल उसके लिए बलकि शेष मनुश्य जा थी। हमें ये शुद्वारा प्राप्त किये गए बप्तिस्मा में चीपे रहस्यों को सही धंग से जानकर और उस पर विश्वास करके परमेश्वर की धार्मिक्ता को प्राप्त करना चाहिए। आप कोर मुझे मसी के बप्तिस्मा और कुरूस पर उसके लहू में पाए परमेश्वर की धार्मिक्ता को पुरा किया। उन्हें पालन करने के लिए दी गए थी और वे भ्रह्म में रहते हैं परन्तु हमें व्यवस्ता के द्वारा अपने पापों को पहचानना चाहिए और परमेश्वर की धार्मिक्ता में अपने विश्वास के द्वारा जीना चाहिए हमें अपनी धार्मिक्ता का अनुसरन करने के लिए परमेश्वर की इस धार्मिक्ता के विरुद नहीं जाना चाहिए बलकि हमें परमेश्वर की धार्मिक्ता में विश्वास करना चाहिए जो मसी के बप्तिस्मा और क्रूस पर उसके लहु के द्वारा पूरी होती है दूसरे सब्दों में हमें अपने प्रभू को धन्यवाद देना सीखना चाहिए जिन होने परमेश्वर की धार्मिक्ता को पुरा किया है यही कारण है कि पौलुस ने अपने सर्विक को देखकर सुरू में पुकारा मैं कितना अभागा मनुश्य हूँ एकिन फिर भी येश्वर मसी के द्वारा परमेश्वर का धन्यवाद किया पौलुसका यहां अंगिकार करने का कारण यहाथ हा कि जितना अधिक उसने पाप किया था उतना ही अधिक येश्वर का delta को पूरा करता था हम भी आनद और विजे के जैजे कार कर सकते हैं क्योंकि येशु वसी में हमारे विश्वास के द्वारा हमारा उद्धार हुआ है ठीक वैसे ही जैसे हम सरिर की व्यवस्था और परमेश्वर की धार्मिक्ता की व्यवस्था के बीज कठीन जीवन जीते हैं पॉलुस का विश्वास वह था जो येश्यो मसी के बप्तिस्मा और कुरूश पर उसके लहू में विश्वास करता था। इस प्रकार पॉलुस परमेश्वर की धार्मिक्ता में अपने विश्वास के कारण बसा और परमेश्वर की इस धार्मिक्ता में विश्वास करके भवो बन गया जिसने परमेश्वर की स्तुति की। की जानने वालों से कहता हूं कि जब तक मनुश्य जीवित रहता है तब तक उस व्यवस्था की प्रभुता रहती है। अध्याई साथ का सार वचन 24 और 25 में पाया जाता है। पॉलस लिखता है मैं कैसा अभागा मनुश्य हूं। मुझे इस बृत्यू की दैसे कौन चुड़ाएगा। हमारे प्रभु येश्यो मसी के द्वारा परमेश्वर का धन्यवाद हो। इसलिए में आप बुद्धी से तो परमेश्वर की व्यवस्था का परन्तु सरिल से पाप की व्यवस्था का सेवन करता हूं। रूमियो अध्याई 6 में पौलुस ने उस विश्वास के बारे में बात की जो हमें मसी के साथ एकता में गाड़े जाने और पुनरुथान की ओर ले जाता है। उसके बप्तिस्मा और कुरूस पर उसके बृत्यू के साथ स्वयम को एक करके हमें इस विश्वास को प्राप कर सकते हैं। और कहा कि हमारे प्रभु येश्यो मसी के द्वारा परमेश्वर का धन्यवाद हो। मसी के द्वारा परमेश्वर की धार्मिक्ता में विश्वास करने और उसके साथ एक होने के द्वारा पौलुस सरीर और मन के पापों से मुक्त हुआ था। पॉलुस का आखरी अंगिकार था इसलिए मैं आप बुद्धी से तो परमेश्वर की व्यवस्ता का परंतु सरीर से पाप की व्यवस्ता का सेवन करता हो। और अध्याय आट की शुरुआत में वह अंगिकार करता है कि अतअ अब जो मसेई येश्व में है उन पर दंड़ की आगया नहीं क्योंकि वे सरीर के अनुसार नहीं वरन आत्मा के अनुसार चलते हैं क्योंकि जीवन की आत्मा की व्यवस्था ने मसे येशु ने मुझे पाप की और मृत्यू की व्यवस्था से स्वतंत्र कर दिया। मुल रूप से परमेश्वर द्वारा दी गई दो व्यवस्था थी पाप और मृत्यू की व्यवस्था और जीवन की आत्मा की व्यवस्था जीवन के आत्मा की व्यवस्था ने पॉलुस को पाप और मृत्यू की व्यवस्था से बचाया इसका अर्थ था कि येश्यू के बप्तिस्मा और कुरूस पर उसकी मृत्यू में विश्वास करके जिसने अपने सभी पापों को दूर किया उसने खुद को येश्यू के साथ जोड लिया और अपने सभी पापों से बच गया हम सभी में वह विश्वास होना चाहिए जो हमें प्रभु के बप्तिस्मा और कुरुस पर उसकी मृत्यू के साथ जोड़ता है रोमियों अध्याई साथ में पॉलुस ने अंगिकार किया कि वह पहले व्यवस्ता के अधीन दंडित होने के लिए निर्धारिक था परतु येश्व मसी के द्वारा उसने इस दंडि से चुटकारा पाया इस प्रकार वह पवित्र आत्मा के द्वारा परमेश्वर की सेवा कर सकता था जो उसमें वास करता था वो सत्य जिसका पॉलुस को एहसास हुआ पौलुस ने अंगिकार किया, क्या व्यवस्था पाप है? कडापी नहीं, वरन बिना व्यवस्थाके में पाप को नहीं पहचानता रोमियो अध्याई साथ वचन साथ जबतक व्यवस्था ने न बताया, तब तक उसको लालच को नहीं जाना था तु लालच न करना मन उसे अपनी माँ के गर्बे में होता है, तब ही वे पाप को धारन करते हैं और बारा प्रकार के पापों के साथ जन्म लेते हैं, ये बारा प्रकार के पाप है व्यविचार, परस्त्रिगमन, हत्या, चोरी, लोब, दुष्टता, छल, लुच्पन, कुद्रिस्टी, निंदा अभिमान और मुर्कता, मरते दम तक हर कोई व्यक्ति ये पाप करता है, जब वा इन बारा पापों के साथ इस दुनिया में जन्म लेता है, तो दुनिया में कोई भी परमेश्वर की व्यवस्था और आग्याओ का पालन कैसे कर सकता है, जिस पल हम व्यवस्था के वचनों और आग्याओ को सुनते हैं जो हमें बताती है कि हमें क्या करना चाहिए या क्या नहीं करना चाहिए, पाप हमारे भीतर कारे करना शुरू कर देता है, जब हम व्यवस्था और परमेश्वर की आग्याओ को नहीं जानते थे, तो हमारे भीतर के पाप चुप-चाप सो रहे परन्तु उन आग्याओं को सुनने के बाद जो हमें बताती है कि क्या करना है और क्या नहीं करना है ये पाप निकल आए और हमें और भी अधिक पापी बना दिया। जिस किसी ने भी नया जन्म नहीं पाया है या पानी और आत्मा के सत्य पर विश्वास नहीं करता या नहीं समझता उसके अंदर पाप है या पाप आग्याओं के वचनों से सक्रिय होकर और भी अधिक पापों को उत्पन करता है व्यवस्था जो लोगों को बताती है कि क्या क करना है क्या नहीं करना है एक प्रशिक्षन की तरह है जो पाप को वश्मे करने की कोशिश करता है हलाकि पाप परमेश्वर की आग्याओं के विरुद जाता है और उनकी अवग्या करता है जब एक पापी आग्याओं को सुनता है तो उसके रिदे में पाप सक्रिय हो जाते है जिससे वह और भी अधिक पाप करने के लिए प्रेरित होता है हम दस आग्याओं के माध्यम से समझ सकते हैं कि हमारे अंदर पाप है इस प्रकार विवस्था की भूमी का हमारे रिदयों की भीतर के पापों को प्रकट करना है हमें यह ऐसास दिलाना है कि परमेश्वर की आग्याओं पवित्र है और हमें हमारे पापों के प्रति जागरुत करना है मुलरुप से हम परमेश्वर की सारी सुरुष्टी की लालच के साथ पैदा हुए है जिसमें वो संपती या साजेदार सामिल है जो हमारे नहीं है तो आग्या जो कहती है तो लालच ना करना हमें बताता है कि हम पापी पैदा हुए थे और हमारे जन्मक के दिन से हम नरत में जाने के लिए नियत थे यह हमें उध्धार करता के लिए अनिवार्यता भी दिखाता है जिसने परमेश्वर की धार्मिक्ता को पुरा किया यही कारण है कि पाउलुस ने स्विकार किया कि पाप ने आउसर को आग्या के द्वारा उसमें सवी प्रकार की बूरी अभिलाशाय उत्पन करने का अउसर लिया पाउलुस ने समझा कि वह एक महान पापी था जिसने परमेश्वर की अच्छी आग्याओ को थोड़ा क्योंकि वह मूल रूप से पापी पैदा हुआ था और परमेश्वर की धार्मिकता में विश्वास करने से पहले पाप के साथ था जब हम अध्याई साथ में देखते हैं तो हम पाते हैं कि प्रिविक पॉलुस बहुत आत्मिक था उसे बाइबल का व्यापत ज्यान था और उसके पास महान आत्मिक समझ और अनुभो थे इन पापों को पुनर जीवित किया गया उसने यह भी स्विकार किया कि जीवन लाने वाली आज्या ने उसे मृत्यू दी आपका विश्वास कैसा है क्या यह पॉलस की तरह है चाहे आप ये शुपर विश्वास करे या नहीं क्या आपके रिदे में पाप नहीं है यदि ऐसा है तो इसका मतलब है कि आप अभी भी परमेश्वर की धार्मिक्ता को नहीं जानते है आपने पवीत्र आत्मा को प्राप्त नहीं किया है और एक पापी है जो आपके अपने पापों के लिए नियाई करने के लिए नरक में जाने के लिए नियत है किया आप इन तथ्यों पर विश्वास करते हैं किदि आप ऐसा करते हैं तो पानी और आत्मा के सुष मचार पर विश्वास करे जिसमें परमेश्वर की धार्मिक्ता प्रगट होती है आप अपने सब पापों से बचोगे परमेश्वर की धार्मिक्ता को पाओगे और पवित्र आत्मा तुम पर उत्रेगा हमें पानी और आत्मा के सुल समाचार में विश्वास करना चाहिए पाप ने अउसर पाकर आग्या के द्वारा पौलुस को भैकाया प्रिद पौलुस ने कहा और वही आग्या जो जीवन के लिए थी मेरे लिए मृत्यू का कारण ठहरी क्योंकि पाप ने अउसर पाकर आग्या के द्वारा मुझे भैकाया और उसी के द्वारा मुझे मार भी डाला प्रोमियो अध्याई 7 वचन 10 और 11 दूसरे सब्दों में पाप ने अउसर पाकर आग्या के द्वारा पौलुस को धोका दिया पौलुस ने उस आग्या में विश्वास किया जो वास्तों में अच्छी और न्याई पुरुन थी और फिर भी उसके रिदे में 12 प्रकार के पाप जीवित और पनप रहे थे इसका अर्थ था कि उसे पाप के द्वारा धोका दिया गया था क्योंकि वहां परमेश्वर की आग्याओं के उद्देश्य को नहीं समझ सकता था सबसे पहले पौल उसने सोचा कि परमेश्वर ने उसे पालंग करने के लिए व्यवस्था दिया लेकिन बाद में उसने महसूस किया हम यह समझना चाहिए कि परमेश्वर ने हमें पालन करने के लिए आग्याय और विवस्थाय दी हैं, बलकि हमारे लिए अपने पापों का ऐसास करने और पानी और आत्मा के सुसमचार में विश्वास करके परमेश्वर की धार्मिकता तक पहुँचने के लिए थी, लेकिन च पापों के साथ परमेश्वर के अनुसार जीने की कोशिश करते हैं, हम अंत में अपने पापी स्वभाव को प्रगट कर देते हैं। इसलिए एक पापी व्यवस्था के माध्यम से समझता है कि बले ही व्यवस्था पवीत्र है उसके पास पवीत्र जीवन जीने की कोई शक्तिया स्क्रमता नहीं है उस समय वह एक पापी बन जाता है जिसके पास व्यवस्था द्वारा नरत में भीजे जाने के अलावा और कोई विकल्प नहीं होता है परंतु पापी जो पानी और आत्मा के सुसमाचार पर विश्वास नहीं करते यहां सोचते रहते हैं कि परमेश्वर ने उन्हें व्यवस्था दी है कि वे उनका पालन करे वे व्यवस्था का पालन करने का प्रयास करते रहते हैं परंतु वे स्वयम को धोका देंगे और अंत में विनाश में गिरेंगे जो लोग परमेश्वर की धार्मिक्ता से अंजार रहकर नया जन्म प्राप्त नहीं करते वे पाप करते हैं और फिर प्रश्चताप की प्रात्ना करके माफी पाने का प्रयास करते हैं खाला कि अंत में उन्हें पता चल जाता है कि उन्होंने परमेश्वर की व्यवस्था के उद्देश्य को गलत समझा और खुद को धोका दिया है पाप ने अउसर पाकर आग्या के द्वारा उन्हें धोका दिया है परमेश्वर की व्यवस्था पवित्र है लेकिन उनके भीतर के द्वारा मेरे लिए मृत्यू का उत्पन करने वाला हुआ कि उसका पाप प्रगट हो और आग्या के द्वारा पाप बहुत ही पाप में ठहरे रूमियों अध्याई साथ वचन 11 और 12 जो लोग इस सत्य को समझते हैं वे परमेशुर की धार्मिक्ता की आवशक्ता को समझते हैं और इसलिए विश्वास करने की पानी और आत्मा का सुसमाचार ही वास्तविक सत्य है एक व्यक्ति जो पानी और आत्मा के सुसमाचार में विश्वास करता है, वह भी परमेशुर की धार्मिक्ता में विश्वास करता है आईए हम अपने सभी पापों से मुक्त हो जाए परमेश्वर की धार्मिक्ता में विश्वास करके परमेश्वर की पवित्रता तक पहुँचे मैं चाहता हूँ कि आप सभी को इस समाचार से आशिश मिले पॉलुस की देह और मन कैसे थे पॉलुस आत्मा से भरा हुआ था और उसे परमेश्वर के वचिर की गहरी समझ थी हाला कि उसने अपने सरीर के बारे में निम्नली की सब्दों में कहा हम जानते हैं कि व्यवस्था तो आत्मिक है परंतु मैं शारीरिक और पाप के हाथ भी का हुआ हूँ जो मैं करता हूँ उसको नहीं जानता क्योंकि जो मैं चाहता हूँ वह नहीं किया करना है परंतु जिससे मुझे गुरुना आती है वही करता हूँ यदि जो मैं नहीं चाहता हूँ तो मैं मान लेता हूँ कि व्यवस्था भली है तो ऐसी दसा में उसका करने वाला मैं नहीं वरन पाप है जो मुझ में बसा हुआ है रुमियो अध्याई 7 पचन 14-17 उसने कहा कि उसने पाप किया है क्योंकि वहाँ सवभाव से सारी रिख था क्योंकि वहाँ सारी रिख था उसने स्वयम को देह की अभिलासाओ की खोच करते हुए देखा भले ही वहाँ भला करना चाहता था पॉल उसने इस प्रकार मैसुस किया क्योंकि मैं भीतरी मनुश्यत्व से तो परमेशुर की व्यवस्ता से बहुत प्रसंद रहता हूँ परन्तु मुझे अपने अंगो में दूसरे प्रकार की व्यवस्ता दिखाई पड़ती है जो मेरी बुद्धी की व्यवस्ता से लड़ती है और मुझे पाप की व्यवस्ता के बंदन में डालती है जो मेरे अंगो में है इस कारण उसने अपने सरीर पर विलाब किया और चिलाया मैं कैसा अभागा मनुश्य हूँ नया जन्मर लेने के बाद भी पौलुस परेसान था क्योंकि उसके भीतर बुराई मौजूद थी हाला कि वह अच्छा करना चाहता था जब पौलुस ने कहा कि उसके भीतर बुराई है तो वह अपने सरीर की बात कर रहा था उसने अपने अंगों में एक और विवस्ता देखी जो आत्मा की विवस्ता से लड़ती हुई उसे सरीर के हारने और पाप करने के लिए प्रिवित करती थी वह केवल यहां स्विकार कर सकता था कि उसके पास न्याय के अधिन होने के अलावा कोई विकल्प नहीं था क्योंकि उसने देखा कि उसका सरीर पाप के लिए अपने उपर नियंत्रन कर रहा है क्योंकि पौलुस के पास भी दे थी उसने अपने सरीर से उत्पन होने वाले पापों के लिए विलाप किया इसलिए पॉलुस ने घोशना की मैं कितना अभागा मनुश्य हूँ लेकिन उसने परमेश्वर की धार्मिक्ता को पूरा करने के लिए येश्यू मसी को भी धन्यवाद दिया ऐसा इसलिए था क्योंकि उनका मानना था कि येश्यू पूर्थवी पर आया था बप्तिस्मा लिया था और सभी मनुश्य जाति को पापों की माफी देने के लिए कुरूस पर चड़ाया गया था वह दिल से परमेश्वर का धन्यवाद कर सकता था क्योंकि उसके पास एक विश्वास था जिसने उसे येश्यू मसी के बप्तिस्मा और लहू से जोड़ा पॉलुस जानता था कि जब यहन्ना ने येश्यू को बप्तिस्मा दिया तो उसके सभी पाप साथ ही साथ दुनिया के पाप एक बार और हमेशा के लिए येश्यू पर पारित हो गए वह यह भी जानता था कि जब येश्यू कुरूस पर मरा तो हम सब पाप के लिए मरे इसलिए हमें पानी और आत्मा के सत्य के साथ एक सैयुक्त विश्वास रखना चाहिए क्या आपका रिदे येशु मसी के बप्तिस्मा और लहू से एक हो गया है दूसरे सब्दों में क्या आपने पानी और आत्मा के सुसमाचार के साथ हमारे लिए एक जुट विश्वास होना बहुत महत्वपूर्णा है तो कि पानी और आत्मा के सूसमाचार के साथ एक होना प्रभु की धार्मिक्ता के साथ एक होना है रूमियो अध्याय 6 वचंतिन कहता है हम सब जिन्होंने मस्य येश्यू का बप्तिस्मा लिया उसकी मृत्यू का बप्तिस्मा लिया येश्यू के बप्तिस्मा में विश्वास करके हम भी उसके साथ बप्तिस्मा ले चुके हैं जिसका अर्थ है कि हम अपने प्रभू की मृत्यू में एक हो गये हैं अर्थात विश्वास के द्वारा एक्ता में बप्तिस्मा लेने के द्वारा हम आत्मिक रूप से उसकी मृत्यू में बप्तिस्मा ले चुके हैं प्रभू के साथ एक होना उनके बप्तिस्मा के साथ एक होना और उनकी मृत्यू के साथ एकता में मरना है इसलिए हमें विश्वास करना चाहिए ये और येश्यू के बप्तिस्मा और कुरूस पर उसकी मृत्यू के साथ एक जूट होना चाहिए जिसने परमेश्वर की धार्मिक्ता को पुरा किया है जिदि आप अभी तक पानी और आत्मा के सुसमाचार में विश्वास नहीं करते हैं जो परमेश्वर की धार्मिक्ता है तो आप येश्यू के बप्तिस्मा और उसकी मृत्यू के साथ एक जूट नहीं है और यहां इस सुसमाचार में है कि परमेश्वर की धार्मिक्ता प्रगट हुई है यदि हमारे लिदे येश्यु के बप्तिस्मा और कुरूस पर उनकी मृत्यु के साथ नहीं जुड़ते है तो हमारा विश्वास केवल सैधान्तिक और बेकार है येश्यु के बप्तिस्मा और कुरूस पर उनके लहु के साथ स्वयम को एक करे और उन पर विश्वास करे हमें ऐसा ही विश्वास करना चाहिए एक सैधान्तिक विश्वास बेकार है तो दारान के लिए एक अच्छा घर क्या अच्छा है यदि वह आपका नहीं है परमेश्वर की धार्मिक्ता को अपना बनाने के लिए हमें यह जानना चाहिए कि येश्यु के बप्तिस्मा खा उद्देश्य हमारे पापों को धोना था और यह कि क्रूस पर उनकी मृत्यू हमारे सरिर के मृत्यू के लिए थी हमारे प्रभुद्वारा पूरी की गई परमेश्यूर की धार्मिक्ता में हमारे विश्वास के माध्यम से हमें एक बार हमेशा के लिए चुटकारा पाना चाहिए और जीवन के नए पन में चलना चाहिए आपके विश्वास के माध्यम से इस प्रकार येश्यू के बप्तिस्मा और कुरूस पर उनके लहू के साथ एक जूट होकर परमेश्यूर की धार्मिक्ता वास्तों में आपकी अपनी हो जाएगी हमें येश्यू के बप्तिस्मा और मृत्यू के साथ एक होना चाहिए क्योंकि यदि हम ऐसा नहीं करते हैं तो हमारे विश्वास का कोई अर्थ नहीं होगा मैं कैसा अभागा मनुष्य हूँ मुझे इस मृत्यू की देश से कौन चुड़ाएगा यह ना केवल पॉलुस का विलाप है बलकि यहां आपका और मेरा विलाप भी है साथ युन सभी कावी जो अब तक मसी से अलग है वह जो हमें इस संकट से बचाएगा वह येश्व है और इसका समाधान केवल प्रभू में विश्वास करने से हो सकता है जिसने हमारे लिए बप्तिस्मा लिया कुरूस पर छड़ा और पुन्नरुतित हुआ पौलस ने का हमारे प्रभू येश्व मसी के द्वारा परमेश्वर का धन्यवाद हो इससे पता चलता है कि पौलस ने खुद को प्रभू के साथ एक जूट किया हमें विश्वास करना चाहिए कि यदि हम एक जूट हो जाए और विश्वास करे कि प्रभू ने अपने बप्तिस्मा और लहू के माद्यम से हमें हमारे पापों से बचाया है, तो हमें माफ किया जाएगा और अनन्त जीवन प्राप्त होगा। जब आप एक सैंत रिदे से प्रभू के बप्तिस्मा में विश्वास करते हैं तो आपके सभी पाप येश्यू मसी पर पारित हो जाएंगे कुरूस पर उनकी मृत्यू के साथ एक्ता में विश्वास प्राप करने के बाद आप मर जाएंगे और उनके साथ पुनर जीवित होंगे येश्यू ने 30 साल की उम्र में पूत्वी पर अपनी सेवकाय सुरू की अपने मिशन पर उसने जो सबसे पहला काम किया भात था यूहन्ना वप्तिस्मा देने वाले से वप्तिस्मा लेने का द्वारा हमारे पापों को दुना उसने वप्तिस्मा क्यों लिया मनुश्य जाती के सभी पापों को उठाने के लिए इसलिए अब हमने येश्यू के द्वारा किये गए परमेश्यूर की धार्मिक्ता के साथ अपने रिदे को एक किया तो हमारे सभी पाव वास्तों में येशु के बप्तिस्मा के द्वारा उस पर पारित हो गए हमारे सभी पाप येशु के उपर पारित हो गए और हमेशा के लिए धुल गए हमारे प्रभुवास्तों में इस जगत में आये और हमारे सभी पापों को उठाने के लिए बक्तिस्मा लिया और उनकी मजदूरी का भुगतान करने के लिए मर गये बप्तिस्मा लेने से ठीक पहले येश्व ने योहना से कहा हमें इसे रिती से सब धार्मिक्ता को पूरा करना उजीत है सब धार्मिक्ता येश्व के बप्तिस्मा को प्राप करने को संदर्वित करता है जिसने मनुष्य जाती के सभी पापों को धो दिया जो नरक के लिए नियत थे और उनकी मृत्यू और पुनरुथान को भी संदर्वित करते हैं परमेश्वर की धार्मिक्ता क्या है? पुराने नियम में परमेश्वर के वादों के अनुसार येश्वर का बप्तिस्मा और क्रूस पर मृत्यू जिसने सभी पाप्यों को बचाया उसकी धार्मिक्ता है मनुष्य के रूप में येश्वर के पृत्यू पर आने और बप्तिस्मा प्राप्त करने का कारण मनुष्य जाती के सभी पापों को अपने उपर लेना और उन्हें दोना रा युहना ने येशु को बब्तिस्मा क्यों दिया यहां मनुष्य जाती के सभी पापों को उठा कर परमेश्वर की धार्मिक्तों पूरा करना था हम, जिन्होंने मसिः येशुमें बबतिस्मा लिया था, उन्होंने भी उनकी मृत्यूमें बबतिस्मा लिया और अब जीवन के नये पर में चलते हैं. क्योंकि वहां मरे हुवो में से जी उठे थे. परमेशुर की धार्मिक्ता में विश्वास करने का अर्थ है येशु के बप्तिस्मा, कुरूस पर उनकी बृत्यू और उनकी पुरह रुथान में अपने रिदेई से विश्वास करना और एक होना हमारे लिए यह विश्वास करना बहुत महत्वपूना है कि येश्व ने बबबतिस्मा लेते समय हमारे सभी पापों को अपने उपर ले लिया जब वे क्रूस पर मरे तो हमें उनके साथ दपनाया गया क्योंकि उनके बबतिस्मा के दवारा हम उनके साथ एक हो गये थे हमारे सभी पापों से मुक्त होने के बाद भी परमेश्वर की धार्मिक्ता में विश्वास करके अपने दीलों को प्रभू के साथ जोड़ना हमारे लिए महत्वपूना है हम परमेश्वर को धन्यवाद दे सकते हैं क्योंकि हम सभी मसी के साथ मरे थे जब वहा कुरूस पर मरा था क्योंकि उसने पहले ही हमारे सभी पापों को अपने बक्तिस्मा के दवारा दे लिया था हमारे चुटकारे के द्वारा परमेश्वर की धार्मिक्ता प्राप्त करने के बाद भी विश्वास के द्वारा येश्व के साथ एक होना आवशक है चुटकारे का उपहार प्राप्त करने के बाद हमारा विश्वास केवल एक साधरन प्रथा में बिगड़ सकता है परन्तो यदि हम अपने रिदयों को प्रभू की धार्मिक्ता से मिला दे तो हमारा रिदय परमेश्वर के साथ जीवित रहेगा यदि हम परमेश्वर की धार्मिक्ता के साथ एक जो जाते हैं तो हम उसके साथ रहेंगे लेकिन यदि हम ऐसा नहीं करते हैं तो हम उसके लिए अप रासंगी हो जाते हैं। यदि हम प्रभू परमेश्वर के साथ एक जूट नहीं होते हैं और केवल उनके लिए दर्शक बने रहते हैं जैसे कि हम अपने पडोसी के बगीचे की प्रसंसा करते हैं तो हम परमेश्वर से अलग होकर अब प्रासंगी को जाएंगे। इसलिए हमें परमेश्वर के वचन और विश्वास में परमेश्वर की धार्मिक्ता के साथ एक होना है। यदि हमारे पास येश्व के बप्तिस्मा और कुरूस पर उनकी मृत्यू के साथ जुड़ा हुआ विश्वास है तो हम वो मसीह हैं जो प्रभु के साथ जुड़े हुए हैं। परमेश्र की धार्मिक्ता में विश्वास करने का अर्थ है प्रभू के साथ एक होना और उसकी धार्मिक्ता को स्विकार करने के लिए विश्वास रखना हमारे जीवन के हर पहलू को परमेश्र की धार्मिक्ता के साथ जोड़ा जाना चाहिए हमें ऐसे ही जीना चाहिए यदि हम उसकी धार्मिक्ता के साथ एक नहीं होते हैं तो हम अपने शरीर के दास बन जाएंगे और मर जाएंगे लेकिन जिक्ष्यान हम खुद को परमेश्वर की धार्मिक्ता के साथ एक जुट कर लेंगे हमारे सभी पापों को माफ कर दिया जाएगा जब हम अपने रिदयों को प्रभु की धार्मिक्ता के साथ जोड़ते हैं तब हम परमेश्वर के सेवक बनते हैं तब परमेश्वर के सभी कारी हमारे लिए प्रासंगिक हो जाएंगे और इस तरह उसके सभी कार्य और सामर्थ हमारे हो जाएंगे हाला कि यदि हम उसके साथ एक जूट नहीं होते हैं तो हम उसकी धार्मिक्ता के लिए अपरासंगिक रहेंगे हम सरीर में दुर्बल और कमजोर हैं जैसे पॉलुस था इसलिए हमें अपने रिदयों को परमेश्वर की धार्मिक्ता के साथ एक करना चाहिए हमें एक जूट होना चाहिए और विश्वास करना चाहिए कि येश्यू को यूहना द्वारा बप्तिस्मा दिया गया था और हमें हमारे सभी पापों से बचाने के लिए क्रूस पर चड़ाया गया था। यहां उस तरह का विश्वास है जो परमेश्वर को प्रसंद करता है और हमारे सरीर और आत्माव को आशिश देता है। यदि हम विश्वास में एक जूट होकर अपने दिलों के साथ प्रभू के प्रयासों में विश्वास करते हैं तो स्वर्ग के सभी वादा किये गए आशिश भी हमारे होंगे। इसलिए हमें उसके साथ एक होना चाहिए। दुसरी और यदि हम अपने रिदे को परमेश्वर की धार्मिक्ता के साथ नहीं जूडते हैं तो हम उसकी सेवा नहीं करेंगे। वे मसीही जो अपने दिलों को परमेशुर की धार्मिक्ता के साथ नहीं जुडते हैं वे सांसारिक मुल्यों को किसी भी चीज से अधिक प्यार करते हैं वे दुनिया में अविश्वासियों से अलग नहीं है उन्हें परमेश्वर की धार्मिक्ता के मुल्य का एसास तभी होता है जब उनकी संपती जिससे वे अपने जीवन से ज्यादा प्यार करते हैं उनसे चीन ली जाती है लोगों के जीवन पर नियंत्रन करने के लिए भौतिक चीजों में उतनी सामर्थ नहीं है केवल परभु की धार्मिक्ता ही हमें पापों की माफी, अनन्त जीवन और आशिश दे सकती है बहुतनीक चीजे हमारे जीवन के लायक नहीं है हमें यहां समझना चाहिए कि यदि हम परभु की धार्मिक्ता के साथ एक हो जाते हैं तो हम और हमारे पडोसी जीवित रहेंगे हमारे रिदयों को परभु की धार्मिक्ता में एक होना चाहिए हमें विश्वास से जीना चाहिए और अपने रिदई को मसी के साथ एक करना चाहिए विश्वास जो मसी की धार्मिक्ता के साथ जुरा हुआ है वह सुंदर है अध्याय साथ में पॉलूस अंत में जो कहता है वह यह है कि हमें प्रभू के साथ एकता में आत्मिक जीवन जीना चाहिए क्या आपने कभी किसी ऐसे गृत्ती को देखा है जिसका रिदय परमेश्र की धार्मिक्ता के साथ जुरा नहीं है फिर भी वहां परमेश्र का सिवर मन गया है ऐसा कोई नहीं है क्या आपने किसी ऐसे व्यक्ती को देखा है जो परमेश्र की धार्मिक्ता में शामिल हुए बिना पापों की माफी के लिए आवशक सरते के रूप में पानी और आत्म के सुसमचार को स्विकार करता है ऐसा कोई नहीं है कोई फर्क नहीं पड़ता कि हम बाइबल के बारे में कितना जानते हैं हमारा विश्वास तब तक बेकार रहेगा जब तक कि हम परमेश्वर की धार्मिक्ता में शामिल नहीं हो जाते और यहां विश्वास नहीं करते कि येश्यू के बप्तिस्मा और कुरूस पर उनके लहू में विश्वास करके हम अपने सभी पापों से मुख्त हो सकते हैं बले हमने एक बार पापों की माफी प्राप्त कर ली हो और कलिशया में भाग लिया हो यदि हम परमेश्वर की धार्मिक्ता के साथ एक जुट नहीं है तो हम पापी है जिनका प्रभु की योजना में कोई हिस्सा नहीं है यदियपी हम कहते हैं कि हम परमेश्वर में विश्वास करते हैं, हम प्रभु से अलग हो जाते हैं, यदि हम उसकी धार्मिक्ता में शामिल नहीं होते यदि हमें मसी के द्वारा सांतिवना सहायता और नेतुत्त प्राप्त करना है तो हमें परमेश्वर की धार्मिक्ता के साथ एक होना चाहिए क्या आपने पानी और आत्मा के सुल समचार में विश्वास करने के द्वारा परमेश्वर की धार्मिक्ता और अपने सभी पापों की माफी प्राप्त की है क्या आप पॉलुस की नाई परमेश्वर की व्यवस्था का मन लगा कर सेवा करते हो जबकि आपका सरीर प्रतिदिन पाप की व्यवस्था के अधिन है हमें हर समय परमेश्वर की धार्मिक्ता में शामिल होना चाहिए क्या होगा यदि हम अपने आपको परमेश्वर की धार्मिक्ता के साथ एक जूट नहीं करते हैं हम नस्ट हो जाएंगे परतु जो परमेश्वर की धार्मिक्ता के साथ जुड़े हुए हैं वे ऐसे जीवन को व्यतित करेंगे जो परमेश्वर की कलिस्या के साथ जुड़े हुए हैं। हमेशा परमेश्वर की व्यवस्था पर ध्यान देना चाहिए और विश्वास से जीवन को जीना चाहिए। हमारे सबी पापों को उठाने के लिए प्रभु ने वप्तिस्मा लिया था। जब हम इस विश्वास और परमेश्वर की धार्मिक्ता में शामिल हो जाते हैं तो हमें परमेश्वर से शांती मिलेगी और आप उसके द्वारा नवी निकुरूत धनिया और ससक्त होंगे। अपने आपको परमेश्वर की धार्मिक्ता से जोड़े तब आपको नई सामर्थ मिलेगी। अब परमेश्वर की धार्मिक्ता में ये शुके बप्तिस्मा के साथ एक हो जाओ। और इस प्रकार आप अपने सभी पापों से बुख्त हो जाएंगे। जो लोग इस तरह से विश्वास करते हैं वे उस छात्र की तरह है जो अपने शिक्षकों से केवल ज्यान स्विकार करते हैं। यदि शात्र वास्तों में अपने सिक्षकों का सन्मान करता है तो वह उनके महान चरित्रो नेत्रुत्व या महान व्यक्तित्व से भी सीखेगा। हमें परमेश्वर के वचन को केवल एक और ज्यान के रुप में स्विकार नहीं करना चाहिए। सइनक तो विश्वास नहीं है बलकि एक उथला विश्वास है। परमेश्वर की दया जैसा कि एक भजन में गाया जाता है एक दीव्य सागर एक असीम और अथा बाढ़ है। जब हमारे रिदे परमेश्वर की धार्मिक्ता के साथ एक हो जाते हैं तो परमेश्वर की दया के समान असीम और अथा सांती होगी जिसने हमें उसकी धार्मिक्ता प्रदान की है। लेकिन एक सइधान्तिक और ग्नान उन्मक विश्वास जो परमेश्वर से नहीं जुड़ा है वहाँ उतले पानी की तरह है। यदि समुद्र उतला है तो उसमें आसानी से जाग आ जाता है। लेकिन नीली लहरों का सांदार प्रवा जहां समुद्र का पानी बहुत गहरा होता है अवर्णनिया है। लेकिन उतले पानी में जब लहरे किनारे से टकराती है तो वे ठक जाती है तूट जाती है जाग बन जाते हैं और गड़बड हो जाती है जो लोग परमेश्वर की धार्मिक्ता के साथ एक जुट नहीं है उनके विश्वास उतले पानी में इन लहरों के समान है जो लोग परम परमेश्वर की धार्मिक्ता से जुड़े नहीं है, वे थोड़ी सी भी परिशानी पर आसानी से हिल जाते हैं। जिसने हमें धार्मिक्ता के सेवकों के रूप में स्विकार किया है। परमेश्वर के साथ भी एक हो जाओगे। और जो परमेश्वर के साथ एक हो गये हैं, वे एक दूसरे के संगती में, उसके कारियों में और एक साथ उसके वच्चन में अपने विश्वास में बढ़ते हुए एक हो जाएंगे। यदि हम अपने रिदयों को मसी के साथ नहीं जुड़ते हैं, तो हम सब कुछ खो देंगे। बले हमारा विश्वास राई के दाने जितना छोटा हो। प्रभु ने हमारे पापों को हमेशा के लिए माफ कर दिया है। हमें अपनी कमजोरियों के बावजुद हर दिन इस सचाई में जुड़ना चाहिए। केवल एक संयुक्त विश्वास ही आपको जीवित रहने देगा और येश्व मसी के द्वारा परमेश्वर को धन्यवाद देगा। हमें अपने रिदयों को प्रभु के साथ जुड़ना चाहिए। केवल वहाँ विश्वास जो उसके साथ जुड़ा हुआ है, वही सच्चा विश्वास है, जो उसके साथ नहीं है, वहाँ जूठा विश्वास है। पॉलुस भी परमेश्वर के साथ एक हो गया, और उसके पापों से मुख्थ हो गया, वहाँ परमेश्वर का अनमोल सेवक बन गया, जिसने येश्व मसी के द्वारा दी गई पानी और आत्मा के सूसमाचार को जान कर उस पर विश्वास किया, जो परमेश्वर की धार्मिक्त जो येश्व की धार्मिक्ता के साथ जुड़ता है, क्या आपका विश्वास येश्व के बप्तिस्मा से जुड़ा है, अब आपके लिए एक संयुक्त विश्वास का समय है, जो येश्व के बप्तिस्मा और लहू में विश्वास करता है, जिनका विश्वास परमेश्वर पापों की माफी प्राप्त करने और परमेश्वर की संतान बढ़ने की ओर ले जाता है अपने आपको एक जुट करके और परमेश्वर की धार्मिक्ता में विश्वास करके परमेश्वर की धार्मिक्ता प्राप्त करे उसने येश्यु मसी के माध्यम से विश्वास के द्वारा प्राप्त परमेश्वर की धार्मिक्ता के लिए परमेश्वर को धनेवाग दिया पॉलुस के परमेशुर की धार्मिक्ता में विश्वास करने के बाद भी वह अपने मन से परमेशुर की व्यवस्था और अपने सरीर से पाप की व्यवस्था की सेवा नहीं कर सकता था परंतु चुक कि वह प्रमेशुर की धारविक्ता पर पूरे मन से विश्वास करता था इसलिए उसके मन में कोई पाप नहीं था परुल उसने अंगिकार किया कि वह पहले से ही येशु मसी में व्यवस्था के द्वारा दोसी ठहराया गया था और परमेशुर की धार्विक्ता के कारण विश्वास के द्वारा पाप से बचाया गया था। उसने यह भी कहा कि जो लोग परमेशुर की क्रोध और उसकी व्यवस्ता की सजा का सामना करते हैं, वे अभी भी अपने रिदयों में परमेशुर की धार्विक्ता पर विश्वास होती है इसलिए पापी केवल पाप की काम ना करते हैं और इससे अधिक वे अपनी स्वाभावी उनके रिदे में पाप है क्योंकि उन में परमेश्वर की धार्मिक्ता नहीं पाई जाती परंतु नया जन्म पाएं लोगों के रिदे में परमेश्वर की धार्मिक्ता और पवित्र आत्मा दोनों है परंतु पाप नहीं जब पौलुस के रिदे में पाप था तब उसने विलाव किया क्योंकि जिस अच्छे काम की मैं इच्छा करता हूं वह तो नहीं करता परन्तु जिस बुराई की इच्छा नहीं करता वही किया करता हूं मैं ऐसा अभागा मनुश्य हूं मुझे इस बुरुत्यू की देश से कौन छुडाएगा हमारे प्रबो येश्रु मसी के द्वारा परमेश्वर का धन्यवाद हो रुमियो अध्याई 7 वचन 19 और 24 पचिस इसका मतलब है कि उसने येश्रु मसी पर विश्वास करने के द्वारा जिसने परमेश्वर की धार्मिक्ता को पूरा किया उसके द्वारा अपने सारे पापों से उध्धार परात किया अध्याई 7 में पॉलस जो कहना चाह रहा था वह यह है कि पहले जब उसका नया जिन्म नहीं हुआ था तब वह धार्मिक्ता वह नहीं जानता था कि व्यवस्ता की भूमी का क्या है लेकिन उसने कहा कि जिसने उसे पाप के कारण उस अभागी स्थिती से चुड़ाया वह येश्व मसी था जिसने परमेश्वर की धार्मिक्ता को पूरा किया था जो कोई यह विश्वास करेगा कि येश्यू मसी ने हमें पापों से छुडाने के लिए परमेश्वर की धार्मिक्ता को पूरा किया वह बच जाएगा जो लोग परमेश्वर की धार्मिक्ता में विश्वास करते हैं वे मन से परमेश्वर की व्यवस्था की सेवा करते हैं दूसरी और जिन लोगों को पापों की माफी नहीं मिली है उनके मन और शरीर दोनों की केवल पाप करने के लिए प्रेवित होंगे क्योंकि उनके रिदय के मुल में पाप पाया जाता है परंतु जो परमेश्वर की धार्मिक्ता को जानते हैं और उसपर विश्वास करते हैं वे परमेश्वर की धार्मिक्ता का पालन करते हैं हम येश्यू मसी के द्वारा परमेश्वर का धन्यवाद करते हैं क्योंकि मसी ने परमेश्वर की सब धार्मिक्ता को पुरा किया है झाल झाल